Hello guys, welcome to Quant Study. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। हम आपको डेली वीडियोस प्रोवाइड कर रहे हैं आने वाले एग्जाम से रिलेटेड। तो गाइस, क्लास फोर्थ recruitment में आज हम एक नया लेक्चर करेंगे जो है एवरेज का। इससे पहले मैंने एलसीएम और एचसीएफ के तीन लेक्चर्स करवाए थे, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो भी, और एवरेज भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपकी क्लास फोर्थ के सिलेबस में। तो एवरेज में हम बेसिक से स्टार्ट करेंगे, फिर हम एजेस के क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद कैसे कैसे हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस इसमें कर पाएंगे, वो भी इजी वे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो बेसिकली एवरेज का मतलब होता है sum of the observation divided by total number of observation. ये हमने स्टार्टिंग बेसिक है ये इसका एवरेज का, कि एवरेज जब भी हमें एवरेज पूछा हो तो हमारे पास कुछ ऑब्जर्वेशन दी होंगी, तो हम क्या करेंगे उन ऑब्जर्वेशंस को ऐड करके divided by total number of observations करेंगे, तो उससे हमारा क्या निकलता है एवरेज। यहाँ पे दिया हुआ है ninety nine, ninety seven, hundred, one zero four, one zero five. तो यहाँ पे टोटल कितनी ऑब्जर्वेशंस है फाइव, और सम क्या निकलेगा इनका, हमने ऐड कर लिया ninety nine, ninety seven, hundred, one zero four, one zero five और डिवाइडेड बाय फाइव। तो जब मैंने इसको डिवाइड किया तो इसका आंसर आया वन ज़ीरो वन। तो ये बेसिक एवरेज का sum of the observation divided by total number of observations. तो ये इसके बाद गाइस हमें एवरेज में डायरेक्ट कभी भी ऐसी चीज़ क्वेश्चंस नहीं आएंगे कि इन चीज़ों का एवरेज बताओ, तो वो हमें क्वेश्चंस हमेशा घुमा के देते हैं। तो उस उसमें हमें कौन-कौन से मेथड यूज़ करने हैं वो मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको एक चीज़ यह ध्यान रखनी है कि डेविएशंस क्या होती है एवरेज में। सपोज़ मेरा यहाँ पे अभी हमने फाइंड आउट किया कि एवरेज आया वन ज़ीरो वन, ठीक है। तो वन ज़ीरो वन जब मेरा एवरेज आता है यहाँ पे, तो उसके बाद मैंने इसको नंबर्स जो जिन नंबर्स का ये एवरेज था मैंने ये देखा कि उनका डिफरेंस कितना है इसके साथ। तो डेविएशन और कुछ नहीं, एवरेज का डिफरेंस है नंबर्स के साथ। तो जब मैंने नाइन्टी नाइन के साथ किया तो उसका आया माइनस टू, नाइन्टी सेवन के साथ किया तो माइनस फोर, हंड्रेड के साथ किया तो माइनस वन, हंड्रेड फोर के साथ किया थ्री और वन ज़ीरो फाइव के साथ किया तो प्लस फोर। तो गाइस जब मैंने इन नंबर्स को आपस में ऐड किया है इनके साइंस के साथ, तो देखिए यहाँ पे क्या वैल्यू आती है एंड में, ज़ीरो। तो इसका मतलब एवरेज जो हमारा एवरेज वैल्यू होती है उससे डेविएशंस की जो डिफरेंस आता है वो ज़ीरो आता है ऐड करके। तो अभी शायद आपको समझ नहीं आ रहा होगा, बट मैं आगे क्वेश्चंस में भी करके दिखाऊंगा आपको कि ये चीज़ हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि जो हमारी एवरेज होगी उसका जब डेविएशंस आती हैं नंबर से, उन सबका सम ज़ीरो होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या मतलब हुआ, सपोज वन ज़ीरो वन है तो नाइन्टी नाइन है, नाइन्टी सेवन है। तो मुझे अगर एवरेज दी हुई है तो मैं बिना ये मेथड लगाए भी क्वेश्चन को डायरेक्टली सॉल्व कर सकता हूँ, अगर मुझे एवरेज दी है और नंबर्स फाइंड आउट करने के लिए बोले हैं।
यहाँ पे है average of four numbers is 95 if the numbers are 90, 96 and 100, find the fourth number. तो देखिए ट्रेडिशनल मेथड में तो हम यही चीज़ करते हैं कि 95 को यहाँ लिखा, नंबर्स को ऐड किया, एक्स माना और हमारी वैल्यू आ गई 94। ठीक है गाइस, तो ये ट्रेडिशनल मेथड होता है हमारा। बट अगर मैं डेविएशन मेथड से सॉल्व करूँ तो डेविएशन मेथड में हमने क्या किया, 95 यहाँ पे था, डिफरेंस देखा इसका सबके साथ, 90 के साथ देखा, 96 के साथ देखा और 100 के साथ देखा, और लास्ट वाला नंबर था जो भी नंबर था उसका। यहाँ पे माइनस फाइव आया, यहाँ पे प्लस वन आया, है ना, माइनस फाइव प्लस वन, यहाँ पे कितना आया प्लस फाइव। तो गाइज मैंने आपको बोला ये जो डेविएशंस होंगी, और इस वाले की हमें नहीं पता, ये जो डेविएशंस होंगी इन सबका सम ज़ीरो आता है। अगर इन सबका सम ज़ीरो आएगा तो यहाँ पे minus five minus five plus one plus five, तो यहाँ पे कितना आना चाहिए माइनस वन, क्योंकि minus five plus one plus five कितना आंसर आता प्लस वन। तो अगर मैं उसमें माइनस वन करूँ तभी तो वो ज़ीरो आएगा ना, तो इसलिए यहाँ पे क्या आना चाहिए माइनस वन। तो डेविएशन से मेरा ईजिली ये क्वेश्चन हो सकता था। उसके बाद क्या आंसर आएगा 95 था, 95 की यहाँ पे माइनस वन आना चाहिए, तो इसका मतलब कौन सा नंबर यहाँ पे आना चाहिए जिससे माइनस वन होगा 94। तो मैंने बिना ये मेथड किए डायरेक्ट डेविएशन से ये सॉल्व कर दिया। कैसे, फिर से सुनिए, 90 था, 96, 100 और एक्स। तो मैंने डेविएशन निकाली इनकी एवरेज को लेके, यहाँ पे माइनस फाइव आया, यहाँ पे प्लस वन, यहाँ पे प्लस फाइव, ठीक है। तो मुझे ये डेविएशंस का सम एवरेज से ज़ीरो होता है, इतना हमें ध्यान में रखना है। तो जब मैंने minus five plus five plus one plus five किया तो लास्ट में यहाँ पे माइनस वन आना चाहिए, तभी तो वो ज़ीरो होगा। तो हमारी यहाँ पे वैल्यू क्या आई माइनस वन। तो नाइन्टी फाइव से कौन सी वैल्यू मैं निकालूंगा कि माइनस वन आता है, तो ninety four minus ninety five क्या होगा, माइनस वन आंसर देता है। तो इसका आंसर क्या हुआ 94। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है average of some numbers is A B C D E is X, what is the average of A minus twelve, B minus eight, C minus nine, D minus thirteen और ई माइनस एटीन। तो गाइस ये क्वेश्चन मैंने आपको बताया कि एवरेज जो ट्रेडिशनल मेथड होगा वो हमेशा time कंज्यूमिंग होगा, तो हमें time सेव करना है, ज़्यादा से ज़्यादा time सेव करना। अगर आप इसको नॉर्मल मेथड से करोगे तो वही फॉर्मूला, ये A plus B plus C D अब बाय फाइव है ना, तो ये एक फॉर्मूला बना। एक्स मेरा, मैंने एज्यूम किया कि एक्स जो एवरेज था ए बी सी डी का था, ठीक है, वो क्वेश्चन में सॉरी दिया हुआ है, तो मैंने एज्यूम किया वाई को कि वाई किसका एवरेज होगा, ये जो नंबर्स इसने पूछे हुए हैं। तो जब मैंने इनका एवरेज ऐड किया, ऐड किया इनको, तो ये वाली वैल्यू है और नीचे फाइव। तो गाइस अब मैंने नंबर्स, इन लेटर्स को अलग लिखा और नंबर को ऐड कर दिए यहाँ पे, तो मेरा क्या बना A plus B plus C plus D plus E minus fifty by five. अब देखिए मैं इन दोनों को अलग अलग करके भी लिख सकता हूँ, upon five minus fifty by five. और ये जो मेरी चीज़ है A plus B plus C plus D plus E up by five, ये क्या है एक्स की वैल्यू, तो मैंने इसकी प्लेस पे एक्स की वैल्यू पुट की और ये क्या आया माइनस टेन। तो मेरी वैल्यू क्या आई, क्या एवरेज होगी इनकी एक्स माइनस टेन। तो इस क्वेश्चन में बेसिकली पूछा था कि Find the average of A minus twelve, ये नंबर्स की इन टर्म्स ऑफ एक्स, तो मेरी वैल्यू क्या आई, एक्स माइनस टेन। तो अगर मुझे इसको शॉर्ट मेथड से करना होता तो मैं क्या करता, देखिए जब आप क्वेश्चन देखोगे आपको पता है एवरेज का क्वेश्चन कैसे होगा, एवरेज से आप उसमें चेंजेस आएंगे, इस वजह से चेंजेस आएंगे, बाकी ए बी सी डी और ई में कोई चेंज नहीं आएगा। तो जब मैंने इस चीज़ को लिखा था तो यहाँ पे एक चीज़ हमें विजिबल होनी चाहिए कि A plus B plus C plus D plus E by five क्या होगा, एक्स होगा, है ना। तो जब ये एक्स होगा तो बाकी चीज़ क्या बचेगी, फिफ्टी बाई फाइव, तो ये क्या बचेगा, एक्स माइनस टेन। तो हम इसको डायरेक्ट भी लिख सकते थे इनको, और माइनस टेन करके उसको एक्स में से सब्ट्रैक्ट कर दिया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। गाइस ये फॉर्मूले हैं दो, आपको पता है कि जब sum of the natural numbers हमें पूछा हो तो हम कैसे फाइंड आउट करते थे, n into n plus one by two. Suppose आपके पास ये क्वेश्चन है one plus two plus three plus four dot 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 fifteen, इनका सम निकालो। तो हम क्या करते थे, हमारे पास फॉर्मूला होता था fifteen fifteen plus one divided by two, है ना। तो इस फॉर्मूले से हम डायरेक्ट निकाल सकते थे। ऐसे ही स्क्वायर्स के केस में होता था, तो स्क्वायर्स के केस में भी हम डायरेक्ट निकाल देते थे। बट कभी अब जो क्वेश्चंस आते हैं उसमें एवरेज पूछी जाती है, find the average of sum of the natural numbers, कुछ भी यहाँ पे एन तक वैल्यू दे देंगे तो उसमें हम एवरेज कैसे फाइंड आउट करेंगे। एवरेज का फॉर्मूला क्या होता है, सम बाय टोटल। तो देखिए इन नंबर्स के सम का फॉर्मूला होता है n into n plus one divided by two, ठीक है। जब डिवाइडेड बाय टू था और टोटल नंबर्स कितने थे, एन थे। जब मैंने इसको सॉल्व किया तो average of the sum of natural numbers कितना आया, n into n plus one by two. और सेकंड केस में जब मेरे से पूछा हो कि sum of the squares of natural numbers, तो उसका ये फॉर्मूला होता है n into n plus one two n plus one by six. Suppose आपके पास क्वेश्चन है one square plus two square plus three square dot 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 ten square, ठीक है। तो आप क्या फॉर्मूला लगाओगे direct, n into n plus one into two n plus one by six. तो एन की वैल्यू क्या पुट करते हैं हम, टेन, तो उससे हमारी वैल्यू निकल जाती है। बट एवरेज में उस उन सम का एवरेज पूछा जाता है कि find the sum of the squares of first ten natural numbers, तो आप कौन सा फॉर्मूला लगाओगे, यही formula n into n plus one two n plus one by six और डिवाइडेड बाय एन हो जाएगा। एन से एन कैंसिल, तो फॉर्मूला क्या बच गया, n into n plus one into two n plus one divided by six. और sum of the natural numbers का ये था और स्क्वायर्स का क्या था, ये वाला। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है average of eighty four, ninety seven, fifty three, fifty nine, seventy nine. Guys अब एक और चीज़ है जो हम इसमें कर सकते हैं, इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं, किससे, कि अगर हमारे पास ऐसा क्वेश्चन दिया हो eighty one Eighty four, ninety seven, fifty three, fifty nine और सेवेंटी नाइन। तो अगर नॉर्मल मेथड से तो हम ऐड करेंगे, डिवाइडेड बाय फाइव कर देंगे। तो गाइज़ एक चीज़ ध्यान रखिए, कभी भी एवरेज पूछी हो ना, तो सपोज मेरे पास ये नंबर है वन टू थ्री फोर फाइव, तो जो एवरेज होगी ना इनकी, वो इनके बीच ही आएगी, सबसे छोटे और सबसे बड़े नंबर के बीच में, ठीक है। तो हमेशा से ध्यान रखिए जो एवरेज होगी वो इनसे बीच में ही आएगी, एवरेज कभी भी नंबर से बड़ी नहीं हो सकती है। चाहे आप किसी भी केस में देखिए, जब तक वहाँ पे नेगेटिव वाला साइन ना हो तब तक एवरेज सबसे छोटे और सबसे बड़े नंबर्स के बीच में ही आएगी, और इवन नेगेटिव के केस में भी यही होता है। तो यहाँ पे नंबर्स क्या थे, eighty four, nine, ninety seven, fifty three, fifty nine, seventy nine. तो हम क्या करते हैं, अगर हमें और जल्दी फाइंड आउट करना तो हम क्या करते हैं, सपोज हमने एवरेज एज्यूम कर ली सिक्सटी, ठीक है, क्योंकि देखिए सबसे छोटा नंबर फिफ्टी थ्री था और सबसे बड़ा नाइन्टी सेवन था, तो इतना आइडिया होना चाहिए कि एवरेज इनके बीच ही आएगी, एवरेज इन दोनों नंबर्स के आसपास ही आएगी, इनसे ऊपर नहीं जा सकती एवरेज, तो उन सम के उन दोनों नंबर्स के बीच में आएगी। तो जब हमने ये एज्यूम किया, हमने सिक्सटी, आप सेवेंटी भी एज्यूम कर सकते थे, एट्टी भी, नाइन्टी भी, कुछ भी एज्यूम कर सकते थे, बट उन दोनों नंबर्स के बीच में। जब मैंने सिक्सटी एज्यूम की तो फिर मैंने देखा सिक्सटी की डेविएशन कितनी कितनी ज़्यादा है नंबर से जो हमने पहले किया था। तो यहाँ से एट्टी फोर के साथ तो ट्वेंटी फोर है, और उसके बाद नाइन्टी सेवन के साथ कितनी है, थर्टी सेवन प्लस का, फिफ्टी थ्री के साथ माइनस सेवन का, सिक्सटी फिफ्टी नाइन के साथ माइनस वन और सेवेंटी नाइन के साथ नाइनटीन का। तो यहाँ पे हमने क्या किया, अब हमने देखा कि डेविएशन का रिजल्ट क्या आता है। डेविएशन का रिजल्ट आया सेवेंटी टू बाई फाइव। पहले क्वेश्चन में डेविएशन का रिजल्ट क्या आ रहा था, ज़ीरो, क्योंकि वो एवरेज उसने खुद दी हुई थी। यहाँ पे मैंने एवरेज एज्यूम की हुई है, तो डेविएशन का रिजल्ट चेंज आ सकता है। और कितना चेंज आ रहा है, प्लस में आ रहा है। तो ये जो वैल्यू होगी ना प्लस वाली, तो इसको हमने क्या करना है, जो हमारी एज्यूम्ड एवरेज होगी उसके साथ ऐड कर देना है, ठीक है। क्या किया हमने, जो भी हमारी डेविएशंस आई उसको फाइव से डिवाइड किया, क्योंकि टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड करते हैं। जो हमारा नंबर बना उसको एज्यूम एवरेज के साथ ऐड कर दिया। अगर यहाँ पे सपोज सब्ट्रैक्शन होती, माइनस का नंबर आता, तो यहाँ पे इस नंबर से क्या हो जाता, सब्ट्रैक्ट कर देते। तो गाइज आपके लिए एक होमवर्क है कि आप इस क्वेश्चन को एज ए एवरेज एज्यूम करके चलना सेवेंटी, कि सेवेंटी से देखिए कि क्या ये आंसर सही आता है कि नहीं। बिल्कुल सेम आंसर आएगा, बट आप प्रैक्टिस करना तो इस, इस फिर आपके लिए ज़्यादा इजीली हो जाएगा, आपको लंबी कैलकुलेशन नहीं करनी पड़ेगी। यहाँ पे तो पाँच नंबर है, कभी-कभी दस नंबर्स दे दिए होते हैं, तो वहाँ पे आप अगर आप ये अप्रोच लगाओगे तो आपका क्वेश्चन ईजिली सॉल्व हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, the average of nine observations is 87. If the average of first five is 79 and the average of next three is 92, find the ninth observation. तो ये क्वेश्चन काफ़ी लेंदी लगता है हमें, ऐसे क्वेश्चन जब नाइन ऑब्जर्वेशन की एवरेज दे दी हुई है, फिर उसने क्या किया, पहले पाँच की दे दी और फिर उसके तीन बाद की दे दी। अब उसने बोला नाइन्थ ऑब्जर्वेशन। तो जो हमारा ट्रेडिशनल मेथड है उसमें हम क्या करते हैं, average by sum of sum by total. तो जब मैंने टोटल सम निकाला नाइन की नाइन ऑब्जर्वेशन का, वो आया मेरा सम बाय नाइन, तो एट्टी सेवन, तो सम ऑफ नाइन ऑब्जर्वेशन ये आया, ठीक है। अब ऐसे ही हम sum of the first five निकाल लेंगे, फर्स्ट फाइव भी हमने निकाल ली सेवेंटी नाइन इंटू फाइव, ऐसे ही सम ऑफ नेक्स्ट थ्री निकाल लेंगे, ये मेथड। तो हमारे पास अगर सम ऑफ नाइन ऑब्जर्वेशन हैं, फाइव और थ्री हैं, तो मतलब नाइन ऑब्जर्वेशन का सम है, हमने फाइव का भी निकाल लिया, इसके बाद थ्री का भी निकाल लिया, तो लास्ट वाला बच गया, जो भी बचा था उसके ऑब्जर्वेशन उसका सम आ जाएगा। बट ये मेथड काफ़ी लेंदी हो जाता है, तो इसमें काफ़ी time वेस्ट होता है। तो देखिए इस केस में हम क्या करेंगे, हमारे पास उसने एवरेज दे दिया हुआ है एट्टी सेवन, नाइन नंबर्स का उसने एवरेज दिया हुआ है एट्टी सेवन। तो थोड़ा सा ये डेविएशन जैसा ही मेथड है। हमने क्या किया, एट्टी सेवन जो हमारे पास दिया था, हमने देखा कि पाँच नंबर का सम था, एट्टी नाइन दे दिया हुआ पाँच नंबर का एवरेज, और तीन का कितना दिया हुआ है नाइन्टी टू, है ना। तो जब मैंने डेविएशन निकाली तो यहाँ पे कितनी आई एट माइनस एट, और यहाँ पे कितनी आई प्लस फाइव। तो ये कितने नंबर्स थे, पाँच नंबर थे। तो यहाँ पे हमने क्या किया, जो डेविएशन थी उसको उस नंबर से मल्टीप्लाई कर दिया, तो यहाँ पे कितना बना माइनस फोर्टी, और डेविएशन को अगले वाले नंबर से मल्टीप्लाई किया क्योंकि वो तीन नंबर थे, ये कितना बना फिफ्टीन। तो माइनस फोर्टी और plus twenty five, plus fifteen कितना बना माइनस ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो माइनस ट्वेंटी फाइव बना था। तो गाइज इस केस में थोड़ा सा उल्टा होगा कि जब हमारे पास माइनस बनेगा तो हम एवरेज में क्या करेंगे, वो वाला नंबर ऐड कर देंगे, ठीक है। एवरेज में वो वाला नंबर ऐड कर देंगे तो हमारे पास लास्ट नंबर फाइंड आउट कर लेंगे इजीली। देखिए क्या किया, काफ़ी सिंपल अप्रोच है, फिर से सुनना। डेविएशन थी 87, यहाँ पे कितना था 79, कितने नंबर्स का एवरेज था फर्स्ट फाइव, 92 था लास्ट थ्री, ठीक है, उसके बाद थ्री और लास्ट नंबर हमसे पूछा उन्होंने। यहाँ पे कितनी डेविएशन माइनस एट, इसको इसके नंबर से मल्टीप्लाई किया जो पाँच नंबर थे, यहाँ पे कितना था प्लस फाइव, इसको इसके नंबर से मल्टीप्लाई किया तो माइनस फोर्टी प्लस फिफ्टीन कितना बना माइनस ट्वेंटी फाइव, और ये जो माइनस ट्वेंटी फाइव होगा इसको हम जो एवरेज होगी उसके साथ ऐड कर देंगे, eighty seven plus twenty five कितना बना वो वन वन टू, ठीक है। अगर हमारे पास यहाँ पे सपोज नेगेटिव की जगह यहाँ पे पॉजिटिव आता प्लस ट्वेंटी फाइव, तो हम क्या करते eighty seven minus twenty five, तो वो कितना बनता सिक्सटी टू, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, the average of seven data is thirty four and the average of first three data is twenty eight and the average of next two data is forty seven. सात ऑब्जर्वेशंस का डाटा उसने एवरेज दिया थर्टी फोर और फर्स्ट थ्री का उसने दिया हुआ है ट्वेंटी एट और नेक्स्ट टू डाटा का दिया उसने फोर्टी सेवन और उसने पूछा लास्ट टू डाटा का एवरेज निकालो। तो वही लास्ट क्वेश्चन है, वैसा ही क्वेश्चन है ये। थर्टी फोर उसका एवरेज दिया था सबका, ट्वेंटी एट तीन नंबर्स का दिया था और फोर्टी सेवन दो नंबर्स का। तो हमने क्या किया, जो भी डेविएशन थी उसको उसके नंबर से मल्टीप्लाई किया, कितनी आई माइनस एटीन। डेविएशन कितनी थी थर्टीन, नंबर से मल्टीप्लाई किया कितना प्लस एट। तो मैंने आपको बताया जब एक नंबर था तो उसको डायरेक्ट मल्टी ऐड सब्ट्रैक्ट कर रहे थे, यहाँ पे दो नंबर है तो मैंने दोनों के लिए डिवाइड कर दिया इसको, क्योंकि लास्ट क्वेश्चन में एक नंबर था तो इसने लास्ट दो डाटा का एवरेज पूछा है। तो हमने क्या किया, एट डिवाइडेड बाई टू कितना हो गया फोर। अब मैंने बताया था कि जब प्लस होगा तो हम ओरिजिनल एवरेज से पूरी ऑब्जर्वेशंस वाले में से सब्ट्रैक्ट करेंगे, जब सब्ट्रैक्शन जब माइनस दिया होगा तो हम ऐड करेंगे। तो थर्टी फोर माइनस फोर कितना हुआ थर्टी। ठीक है गाइस, तो ये थी इसकी सिंपल अप्रोच थी एक, इससे आप इजीली ये क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। अगर आप दूसरी अप्रोच करना चाहते हो तो वो काफ़ी लंबा पड़ेगा आपको, क्योंकि उसमें हम काफ़ी चीज़ें फाइंड आउट करनी पड़ती है, जैसे इस क्वेश्चन में किया था। तो गाइस आज आपका होमवर्क है कि फाइंड द, एक क्वेश्चन मैं देता हूँ आपको, वो करना, वो इस ये जो क्वेश्चन, ये सेकंड वाला जो इसमें फॉर्मूला है इसके बेस पे होगा, find the average of first fifteen squares of natural numbers. ठीक है, एक तो ये क्वेश्चन है और फिफ्टीन का, पहले पंद्रह नंबर्स का, ठीक है, उनका एवरेज निकालना है स्क्वायर्स ऑफ नेचुरल नंबर्स का। और एक और क्वेश्चन है जो, जो मैंने पहले बोला था कि ये जो सिक्सटी वाला एज्यूम किया था इसको आप सेवेंटी और एट्टी मान के भी करना, देखना कि आपका आंसर सही आता है कि नहीं। ठीक है, तो गाइज आज के लेक्चर में बस इतना ही। तो आई होप यह लेक्चर आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। Thank you very much.